Welcome to my channel Chef Diva. अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो मेरी वीडियोस को लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही में bell icon को प्रेस करिए ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। हेलो एवरीवन, आज हम लोग बनाने जा रहे हैं एक delicious yet healthy dish rajma. इसमें हमें कोई भी मार्केट का रेडीमेड masala नहीं यूज़ करना है और साथ ही में आपको कुछ टिप्स बताएंगे जिससे आपका rajma लाजवाब बनेगा। तो चलिए देखते हैं हमें इसके लिए क्या-क्या चाहिए। तो सबसे पहले हम rajma को बॉईल कर लेंगे। इसके लिए हमने वन कप यानी 250 ग्राम rajma लिया था। इसको हमने रात में ही सोक कर लिया था। रात में सोक करना बेस्ट रहता है, बट इन केस अगर आप भूल जाते हैं तो आप इसे दो घंटे के लिए हॉट वाटर में रख दें, तब भी ये अच्छे से गल जाएगा। फिर हमने ये खड़े मसाले लिए हैं। इसमें हमने ये एक तेज़पत्ता, दो दालचीनी और एक इलायची ली है। हाफ टी स्पून सॉल्ट लिया है और वन फोर्थ हल्दी ली है।
तो चलिए अब हम अपने rajma को बॉईल कर लेते हैं।
तो अब हम एक कुकर ले लेंगे और इसमें हम अपने rajma डाल देंगे। एक कप rajma में हम फोर कप पानी डालेंगे, यानी जितना आप, आ, कप आपका rajma होगा उतना फोर टाइम्स आपका पानी होगा। तो हमने वन कप लिया था तो इसमें हमने फोर कप पानी डाल दिया है। सारे खड़े मसाले डाल देंगे इसमें हम और हल्दी डाल देंगे और साथ में नमक डाल देंगे। अब इसकी लिड बंद कर लीजिए और हाई फ्लेम पे हम इसको एक सीटी आने तक ही पकाएंगे और फिर लो फ्लेम पे पंद्रह मिनट के लिए हमें पकाना है। अगर आपने इसे दो तीन घंटा पहले ही भिगोया था तो आपको इसे लो फ्लेम पे थर्टी मिनट्स के लिए पकाना है। जब तक हमारा rajma पक रहा है तब तक चलिए हम राजमे का masala बना लेते हैं। राजमे मसाले के लिए हमें सबसे पहले वन मीडियम साइज़ अनियन ले लेनी है। इसे हमें फाइनली चॉप कर लेना है। थ्री मीडियम साइज़ टोमेटो लिया था हमने, इसे हमने बॉईल करके पील करके पेस्ट बना लिया टू थ्री ग्रीन चिलीज़ के साथ। वन टीस्पून ज़ीरा लेंगे, वन टेबलस्पून बटर लेना है हमें। ये ऑप्शनल है मगर इससे टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है। इधर हमने जिंजर गार्लिक पेस्ट लिया है, टू टीस्पून जिंजर पेस्ट लेंगे और वन टीस्पून गार्लिक पेस्ट लेंगे।
और ये कुछ ड्राई मसाले हैं। तो हम वन फोर टीस्पून हल्दी लेंगे, हाफ़ टी स्पून सॉल्ट लेंगे। सॉल्ट हमने पहले भी यूज़ किया है तो आप उस अंदाजे से लीजिएगा सॉल्ट। तो और हमने ये वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर लिया है, one teaspoon red chilli powder लिया है, वन टीस्पून भर के धनिया पाउडर लिया है और हाफ़ टी स्पून हम ब्लैक पेपर पाउडर लेंगे। हमने वन थर्ड टी स्पून गरम masala लिया है। इसको हमने अलग से इसलिए रख लिया क्योंकि बिल्कुल लास्ट में हमें डालना है। ये हमने वन थर्ड कप ऑयल ले लिया है और साथ में ही हमें ये दो पिंच हींग लेनी है। तो सबसे पहले हमने वन थर्ड कप ऑयल डाल दिया है। आप इसकी जगह पे वन थर्ड कप घी भी डाल सकते हैं, उससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। जैसे ही ऑयल गर्म होगा हम इसमें अपना ज़ीरा और हींग डाल देंगे। ज़ीरा का क्रैकल जैसे ही होता है हम अपनी चॉप्ड अनियन इसमें डाल देंगे। ये देखिए ज़ीरा क्रैकल होने लगा है। अब हम अपने चॉप्ड अनियन डाल देते हैं और इसको पिंकिश होने तक ये पका लेना है। ब्राउन कलर इसका नहीं चाहिए हमें, इधर हल्का सा पिंक हो जाए बस तब तब तक ही पकाना है। ये देखिए हल्का सा पिंक होने लगा है। अब हम इसमें सारे पाउडर्ड मसाले डाल देंगे और साथ ही में हम इसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाल देंगे। थोड़ा सा इसमें हम पानी ऐड करेंगे और दो से तीन मिनट हमें मीडियम फ्लेम पे इसे अच्छे से भून लेना है ताकि मसाले का जितना भी कच्चापन होता है, जितनी भी कच्ची स्मेल है वो सब अच्छे से दूर हो जाए और masala हमारा अच्छे से पक जाए। ये देखिए masala हमारा अच्छे से भुन गया है, ऑयल भी हमारा सरफेस पे आ चुका है। तो अब हम इसमें टोमेटो और ग्रीन चिली का पेस्ट डाल देंगे और इसे भी हमें दो मिनट लिए अच्छे से भून लेना है जब तक कि टोमेटो का पानी जल ना जाए। हाई फ्लेम पे हम इस वक्त गैस रखेंगे और एक बॉयल आने तक की हमें इसे पका लेना है हाई फ्लेम पर। जैसे ही ये हाई फ्लेम पे बॉयल आता है आप गैस की फ्लेम धीरे करके इसे कवर कर दें एक मिनट लिए ताकि सारे मसाले अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। एक मिनट के बाद लिड ओपन करके चेक कर लिए। ये देखिए हमारा masala रेडी है, ऑयल भी हमारा सरफेस पे आ गया है।
अब टाइम है rajma चेक करने का और राजमे को इस मसाले में मिक्स करने का। rajma को पकते हुए पंद्रह मिनट हो गए थे और इसका प्रेशर भी हमने नेचुरली रिलीज़ किया है। ये देखिए rajma हमारा बिल्कुल रेडी है। ये देखिए अच्छे से ये गल गया है। तो अब हम इस राजमे को अपने मसाले में मिक्स कर लेते हैं। ये पूरा rajma हम इसमें ट्रांसफ़र कर लेंगे।
अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पे हमें इसे एक बॉयल आने तक की पका लेना है।
ये देखिए इसमें एक बॉईल आ गया है। अब हमें इसमें जो हमारा गरम masala था वो डाल देना है। ये हमने इसमें गरम masala डाल दिया और साथ ही में हम इसमें ग्रीन कोरिएंडर डाल देंगे। और अब हम गैस की फ्लेम लो कर देंगे और इसे कवर करके दो मिनट के लिए पका लेंगे ताकि जितना भी masala है वो सब राजमे में अच्छे से मिक्स हो जाए, rajma इसको एब्जॉर्ब कर ले अच्छे से। दो मिनट के बाद लिड ओपन कर लिए, rajma हमारा रेडी है। और अब टाइम है ऐसे दो मैजिक इंग्रेडिएंट्स का जिससे कि हमारा rajma और भी अच्छा बनता है। सबसे पहले इसमें हम बटर डाल देंगे और साथ ही में हम इसमें टू टेबलस्पून के करीब लेमन जूस डालेंगे। ये तो ज़रूर से डालिएगा तो फिर देखिएगा आपके राजमे में अलग सा टेस्ट आ जाएगा। थोड़ा इसको चटपटा बनाने के लिए लेमन काम आता है और बटर फ्लेवर इन्हांस करता है। तो ये देखिए हमने अपना राजमे को डिश आउट कर लिया है। हमारा डिलिशियस और साथ ही में healthy rajma बन के रेडी है। इसमें बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है और ये बना भी बहुत अच्छा है। साथ में हमने इसके ज़ीरा राइस बनाया है तो हम rajmachawal खाएंगे। आप चाहे तो चावल के साथ खाइए या आप चाहे तो इसको रोटी के साथ खाइए और इन्जॉय करिए। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करिएगा और कोई भी क्वेश्चन हो रेसिपी को लेकर के तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, आ, हम इसका रिप्लाई ज़रूर करेंगे। और प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करिए, लाइक एंड शेयर करिए। Thank you.